करेंगे कि किस तरह से कैट हीट पे आती हैं और हीट पे आती हैं तो मैट क्यों नहीं होती हैं, क्या वजह होती है कि वो मैट नहीं हो पाती हैं और उनकी कई लोग हीट स्किप करा देते हैं। एंड हम सारा और आज फिर मैं एक और वीडियो लेके आई हूँ इन्फॉर्मेशन से भरी हुई आपके लिए जो इसमें कि हम बात करेंगे कि कैट हीट पे आती हैं तो मैट क्यों नहीं होती हैं या फिर बहुत ज़्यादा मैट स्किप हो कैट लेकर आते हैं और बोलते हैं जी हमारी जो कैट्स है वो मैट नहीं हो पा रही है किसी से भी आ, उसको बहुत सारी प्रॉब्लम हो रही है। तो उसका रीज़न एक ये भी होता है कि जो कैट्स होती हैं तो ज़्यादा टाइम तक उनको मैटिंग नहीं होती है या फिर कोई लाड प्यार से कैट रखते हैं तो सोचते हैं चलो भाई हम अपनी कैट को मैट नहीं करवाते हैं या अभी हमें नीड नहीं है या हमारी कैट छोटी है तो ये आपके लिए बहुत ज़रूरी इन्फॉर्मेशन है कि आप जान लें कि कैट दस ग्यारह महीने की या बारह महीने की या दस महीने की भी एडल्ट हो जाती हैं। तो ज़्यादा से ज़्यादा आप क्या कर सकते हैं कि आप फ़र्स्ट टाइम हीट उसकी स्किप करा दें, लेकिन आप ज़्यादा हीट स्किप ना कराएँ। ज़्यादा हीट स्किप कराने से उनको प्रॉब्लम हो जाती है और प्रॉब्लम ये होती है कि उनके पेल्विस में पस हो जाता है, जिस, जो कि हमको माइनर सा मतलब हम लोग नहीं पहचान सकते हैं उसको कि उसको पेन हो रहा है या क्या हो रहा है। तो इतना ज़्यादा पेन होने लगता है कि वो विदाउट हीट के भी उसको वहाँ पर इतना ज़्यादा दर्द हो रहा होता है कि हम कई बारी नोटिस नहीं करते हैं कि उसको हम पकड़ के देखें या उसके पेट पर सहलाएँ या कई बार ऐसा होता है कि वो चिल्लाना शुरू कर देती हैं। तो कई ऑनर नोटिस नहीं करते, वो सोचते हैं नॉर्मली कैट ऐसे ही कर रही है। तो मैं आपसे ये कहूँगी कि आपकी कैट तब भी हीट पे आती है, फ़र्स्ट टाइम आप उसको स्किप करा सकते हैं, लेकिन सेकंड टाइम जब वो हीट पे आए तो उसको मेट करा दें। अगर आपको मेट नहीं करवाना है या आप उसको, आपको उनसे किटन नहीं चाहिए तो आप ये डिसीज़न थोड़ा जल्दी ही लें, क्योंकि अगर आप उसको स्पे कराना चाहते हैं तो स्पे करा दें, क्योंकि अगर आप उसकी हीट स्किप कराते जाएंगे, स्किप कराते जाएंगे तो उसको पेल्विस में प्रॉब्लम होती चली जाती है। और जो कि हर कोई डॉक्टर या जो कोई बहुत ही अच्छे डॉक्टर हैं या फिर एम बी बी एस हैं या फिर बहुत ज़्यादा एक्सपीरियंस्ड हैं, सिर्फ वही ये बात बता पाते हैं। जो नॉर्मल डॉक्टर हैं वो ये बात बता ही नहीं पाते कि अगर कैट मैट नहीं होती है तो मैटिंग की मैट ना होने की वजह से उनको प्रॉब्लम क्रिएट होना शुरू हो जाती है। और कई बार ये होता है कि हमारी कैट अगर मैट हो भी गई है तो उसके अंदर ऐसी प्रॉब्लम किसी को फेस करने आ भी रही है कि उनकी कैट कई बार हीट पे आ रही हैं, चिल्ला रही हैं, लेकिन वो मैट नहीं होना चाह रही हैं, या फिर उनको पेन हो रहा है, या फिर वो किसी भी मेल से अट्रैक्ट नहीं हो रही हैं, तो उसके लिए इनकी मेडिसिन आती है, तो आप उनको मेडिसिन दें और अच्छे से उनको डाइट वगैरह दें।
ताकि अपनी अच्छी सी डाइट पाकर वो एक हेल्दी मदर हेल्दी मदर बने और हेल्दी किटन डिलीवर करें। और उसके लिए आप अगर अपनी किटन से डिलीवर नहीं करवाना चाहते हैं बच्चे या नहीं चाहते हैं कि वो किटन दे या वो उसकी हेल्थ का कोई इश्यू हो या वो आप उसको ऐसे ही रखना चाहते हैं तो आप उसका जल्दी से जल्दी स्पे करा लें ताकि उसे इश्यूज़ ना हो। यही मेल का भी है, अगर मेल होते हैं रातों को चिल्लाते हैं, लोगों को लगता है चिल्ला रहे हैं बेचारे, इनको मारना पीटना शुरू कर देते हैं, इनको पीटते हैं, डांटते हैं या फिर उनके, उनको कई लोग बोलते हैं कि अरे बिल्ली रात को चिल्ला रही है तो ये अपशगुन है या फिर कोई ऐसी चीज़ होने वाली है, कुछ ख़राब चीज़ होने वाली है, ऐसा कुछ नहीं होता है। आ, मेल भी रात को क्राउलिंग करते हैं, आवाज़ें निकालते हैं, वो इस वजह से कि इनको भी पेन हो रहा होता है। तो अगर आपको यही है कि अपना मेल फीमेल रखना है आपने या फिर आपको ब्रीडिंग करानी है या फिर आपने उनसे बच्चे लेने हैं तो आप उनकी मैटिंग करा दें और फिर उनको आपको नेक्स्ट किटन चाहिए नहीं चाहिए, आप ये जल्दी से डिसीज़न लें ताकि आप डिसाइड कर सकें और इस डिसीज़न को लेकर के आप अपनी कैट को जल्दी से जल्दी स्पे करें। और स्पे कराने में उसमें कोई दिक्कत नहीं होती है उनको और बल्कि उनके लिए बेनिफिशियल ही रहता है स्पे कराना। क्योंकि स्पे कराने से इनकी हेल्थ और ज़्यादा इंक्रीज़ कर जाती है और ज़्यादा अच्छी हो जाती है स्पे। अगर आप ये डिसीज़न लेते हैं कि अपने कैट को हमें स्पे कराना है तो आप जल्दी से जल्दी इस डिसीज़न को लें और स्पे कराएँ और उसमें कोई हर्ज नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है। लोग सोचते हैं कि भाई कोई दिक्कत है, कोई परेशानी हो जाएगी, कोई ऐसी परेशानी होने नहीं वाली आपका कैट बल्कि मेल हो या फीमेल हो उसकी हेल्थ और भी अच्छी।
Thanks for watching my videos and like and subscribe my channel and ऐसी ही इंफॉर्मेशन के लिए हम फिर से मिलेंगे। अल्लाह हाफिज़।